Hello dear students, warm welcome to my channel English Classes with Sheetal Sharma. बच्चों, क्या आपको अपने घर में कुछ ऐसी इंस्ट्रक्शंस मिलती हैं, ये काम करो, वो करो, ये नहीं करो, वो नहीं करो? Yes, I know your answer will be yes. ये इंस्ट्रक्शंस देता कौन है? ये आपकी मम्मी भी हो सकती हैं, पापा भी, बड़ा भाई या बड़ी बहन भी हो सकती है। और जब आपको ऐसी इंस्ट्रक्शन मिलती है तो आपका रिएक्शन क्या होता है? How do you react? Do you get irritated, angry, और do you follow all these instructions without any protest? बच्चों, ये बातें मैं आपसे इसलिए कर रही हूँ क्योंकि हम आज आपकी ही उम्र की एक लड़की AMANDA के बारे में पढ़ने वाले हैं। Yes dear students, today we are going to enjoy poem number 5 in your book First Flight. The title of the poem is Amanda. It has been composed by the famous Australian writer and poet Robin Klein. बच्चों, इस पोएम में हम देखेंगे कि AMANDA को जब उसकी मदर लगातार इंस्ट्रक्शंस देती रहती हैं तो वो कैसे रिएक्ट करती है। और इस पोएम को आप खुद से भी रिलेट कर सकते हैं। जब आपकी मदर आपको इंस्ट्रक्शंस देती हैं, कोई भी बात समझाती हैं, तो आपका क्या रिएक्शन होता है। Really it's going to be very very interesting. So without wasting any time, let's begin reading of this beautiful poem. Don't bite your nails, Amanda. Don't hunch your shoulders, Amanda. Stop that slouching and sit up straight, Amanda. See, dear students, the poem begins with the instructions. And who is giving these instructions? Amanda's mother. AMANDA की मदर देखती है कि AMANDA अपने नेल्स को बाइट कर रही है, नाखूनों को चबा रही है। इसीलिए मदर इंस्ट्रक्शंस देती है कि अरे ये काम छोड़ो, नाखूनों को ऐसे मत चबाओ। Don't hunch your shoulders, Amanda. अगली इंस्ट्रक्शन है कि वो अपने कंधों को आगे की तरफ झुका के बैठी है। Hunch means to bend the upper part of body forward. आप इमेज में भी देख सकते हैं, कंधों को आगे की तरफ करके झुक कर बैठना, इसी को हम कहते हैं हंचिंग। फिर उसकी मदर कहती है stop that slouching and sit up straight. Slouch means to stand, sit और मूव इन लेजी वे। तो AMANDA बहुत ही लेजी वे से बैठी हुई है, आगे की तरफ झुक कर। बच्चों जैसे देखो स्कूल में भी आपको कहा जाता है कि सीधे होकर बैठिए, तो ऐसा ही कुछ AMANDA को इंस्ट्रक्शन मिल रही है। उसकी मदर उसे कहती है ये स्लाउचिंग को छोड़ो और सीधी होकर बैठ जाओ। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि पोएम की स्टार्टिंग में ही AMANDA को बहुत सारी इंस्ट्रक्शंस मिल रही हैं, लेकिन AMANDA का क्या रिएक्शन होगा, आइए आगे देखते हैं।
There is a languid emerald sea where the sole inhabitant is me, a mermaid drifting blissfully. बच्चों, मदर तो इंस्ट्रक्शंस दे रही है, लेकिन हमारी AMANDA तो इमेजिनेशन में खोई हुई है। वो क्या इमेजिन करती है? There is a languid emerald sea. Languid means relaxed, emerald means a precious stone of green colour, जिसे हम पन्ना कहते हैं। तो यहाँ पर AMANDA इमेजिन करती है कि समुद्र जो हरे रंग का है वो बहुत ही रिलैक्स्ड होकर बह रहा है और वहाँ पर वही इकलौती रहने वाली है। Where the sole inhabitant is me. Sole means only, inhabitant वहाँ पर रहने वाली, वहाँ की निवासी। और वो क्या है? A mermaid drifting blissfully. Mermaid means half woman and half fish type creature. वो एक जलपरी है और वो बहुत ही blissfully means happily, drifting means moving slowly in sea. वो तो बड़ी खुशी से समुद्र में तैर रही है। अब यहाँ पर देखो बच्चों, समुद्र भी क्या है? रिलैक्स्ड, उसे कोई टेंशन नहीं है। और ऐसे ही शांति वाले माहौल में रहने वाली हमारी ये जलपरी है जिसे कोई टेंशन नहीं, जो बहुत ही खुशी के साथ आराम से समुद्र में तैर रही है और इसे डिस्टर्ब करने वाला भी कोई भी नहीं है, वो वहाँ पर अकेली है। अब बच्चों, ये लाइंस ब्रैकेट में दी गई हैं, ये AMANDA की इमेजिनेशन है। वो मदर की इंस्ट्रक्शंस को सुनना ही नहीं चाहती, मदर की इंस्ट्रक्शन से वो बचना चाहती है, इसीलिए वो तो सपनों में खोई हुई है।
बच्चों, मदर की अगली इंस्ट्रक्शंस आने वाली हैं। क्या कहती है mother? Did you finish your homework Amanda? Did you tidy your room Amanda? I thought I told you to clean your shoes Amanda. Amanda, क्या तुमने अपना होमवर्क फिनिश कर लिया? क्या तुमने अपना रूम साफ कर लिया? Tidy means to arrange neatly. तो मदर पूछती है AMANDA से, क्या उसने अपने रूम में सारी चीज़ों को सही ढंग से अरेंज कर लिया है? I thought I told you to clean your shoes Amanda. Mother कहती है कि मुझे लग रहा है मैंने तुम्हें कहा था तुम अपने शूज़ साफ कर लो, क्या तुमने अपने जूते साफ कर लिए? तो इस तरीके से मदर की इंस्ट्रक्शंस कॉन्स्टेंटली आ रही हैं। और हमारी AMANDA वो क्या कर रही है, आइए देखते हैं। I am an orphan roaming the street, I pattern soft dust with my hushed bare feet, the silence is golden, the freedom is sweet. बच्चों, हमारी AMANDA फिर से इमेजिनेशन में खोई हुई है और इस बार तो ऐसा लगता है कि वो मदर की इंस्ट्रक्शन से कुछ ज़्यादा ही फेडअप हो चुकी है, इसीलिए वो अपने आप को एक ऑर्फन, एक अनाथ के रूप में इमेजिन करती है। उसे लगता है कि मानो वो एक अनाथ लड़की है जिसके माँ-बाप मर चुके हैं या जिसके माँ-बाप ने उसे छोड़ दिया है और वह गलियों में बिल्कुल आज़ादी से घूम रही है।
I pattern soft dust with my hushed bare feet. Pattern means to make design. उसे लगता है मानो गलियों में घूमते हुए वो सॉफ्ट डस्ट पर, मिट्टी पर अपने hushed means silent, bare feet means uncovered feet, उसने पैरों में कुछ भी नहीं पहन रखा और वो ऐसे नंगे पाँवों से मिट्टी पर डिज़ाइन बनाती हुई चल रही है। बच्चों यहाँ पर देखो, हश्ड मीन्स साइलेंट, उसके पैर भी साइलेंट है। उसे ऐसे लग रहा है कि किसी की भी आवाज़ नहीं आए, कोई भी इंटरफेरेंस ना हो, तो पैर भी मानो उसके साइलेंट है, आवाज़ ही नहीं कर रहे। वो बहुत ही पीसफुली गलियों में चलती जा रही है और उसे साइलेंस इतनी अच्छी लग रही है कि वो कहती है द साइलेंस इज़ गोल्डन, खामोशी तो गोल्ड जैसी सुनहरी, सुंदर, खूबसूरत होती है और आज़ादी बहुत ही मीठी होती है। तो बच्चों इस उम्र में बच्चों को लगता है कि पेरेंट्स जो कह रहे हैं, जो भी बातें समझा रहे हैं, वो सब बेकार की बातें हैं। बच्चों को लगता है हमें तो सब कुछ समझ आता है, हमें बहुत सारी नॉलेज मिल गई है, हमें माँ बाप के इंस्ट्रक्शंस की ज़रूरत ही नहीं है। कुछ ऐसी फीलिंग्स इस उम्र में बच्चों के दिमाग में आ जाती हैं। तो हमारी AMANDA भी बिल्कुल ही नहीं चाहती कि कोई भी उसे डिस्टर्ब करे, वो बिल्कुल अपनी आज़ादी को पीसफुली, हैप्पीली इंजॉय करना चाहती है। फिर से AMANDA की इमेजिनेशन को ब्रैकेट में दिया गया है, ये ध्यान रखना है बच्चों। बच्चों जितने फोकस के साथ AMANDA इमेजिनेशन में खोई हुई है, उतने ही फोकस के साथ मदर भी अगली इंस्ट्रक्शंस देने के लिए तैयार खड़ी है। तो आइए देखते हैं अब मदर क्या इंस्ट्रक्शंस देंगी। Don't eat that chocolate Amanda, remember your acne Amanda, will you please look at me when I am speaking to you Amanda. This time mother asks Amanda not to eat the chocolate which she has because it will cause acne, pimples on her face. Mother कहती है AMANDA चॉकलेट मत खाओ, तुम याद करो तुम्हें चॉकलेट से पिंपल हो जाते हैं, और जब मैं तुमसे बात कर रही हूँ तो तुम मेरी तरफ देखोगी। यहाँ पर मदर कहना चाहती है कि मेरी तरफ देखो, मैं तुमसे ही बात कर रही हूँ। और हमारी AMANDA वो तो फिर से किसी इमेजिनेशन में खोई हुई है, वो मदर की बातों को सुनना ही नहीं चाहती, बिल्कुल भी इंटरेस्ट लेना ही नहीं चाहती। तो आइए अब आगे देखते हैं इस बार हमारी AMANDA क्या इमेजिन कर रही है। I am Rapunzel, I have not a care. Life in a tower is tranquil and rare. I'll certainly never let down my bright hair. बच्चों, आपने रेपंजल की कहानी सुनी है या फिर आपने टैंगल्ड मूवी देखी है? इसमें बताया गया है कि एक प्रिंसेस थी जिसका नाम था रेपंजल। उसके बालों में एक जादू था और इसी वजह से उसके बचपन में ही एक विच ने उसे किडनैप करके एक टावर में बंद कर दिया था। लेकिन रेपंजल को ये बातें पता नहीं थी, इसीलिए वो विच को ही अपनी मदर मानती थी। जब भी विच को टावर में आना होता था तो रेपंजल अपने लंबे बालों को नीचे डाल देती और वो विच उन बालों को पकड़कर ऊपर टावर में आ जाती थी। अब ये टावर दूसरे लोगों की पहुंच से बहुत दूर था, यहाँ पर कोई भी नहीं आता था। रेपंजल अकेली ही रहती थी, विच इस टावर में आती जाती रहती थी। तो ये है रेपंजल की कहानी। तो इस बार AMANDA इमेजिन करती है कि वो रेपंजल है। I am Rapunzel, I have not a care. It means उसे कोई टेंशन नहीं है। जैसे रेपंजल टावर में अकेली रहती थी, उसे बाहर की दुनिया के बारे में कुछ भी नहीं पता था, तो AMANDA भी ऐसी ही लाइफ चाहती है जहाँ पर उसे कोई भी टेंशन ना हो। Life in a tower is tranquil and rare. Tranquil means peaceful, rare means जो दुर्लभ, जो बड़ी मुश्किल से मिलती है। उसे लगता है कि टावर में बिताई हुई ज़िंदगी बहुत ही पीसफुल होती है, ऐसी लाइफ इसमें बहुत शांति होती है। तो AMANDA को ऐसी ही लाइफ चाहिए। I will certainly never let down my bright hair. और रेपंजल क्या करती थी, अपने बालों को नीचे डाल देती थी ताकि विच उनको पकड़कर टावर में आ सके। लेकिन AMANDA तो ये भी नहीं करना चाहती। वो कहती है कि मैं रेपंजल हूँ और मैं अपने लंबे बालों को कभी भी नीचे नहीं गिराऊंगी ताकि उनको पकड़ के कोई भी टावर में एंटर ना कर सके। तो बच्चों, हमें बार बार पता चल रहा है कि AMANDA एक ऐसी लाइफ चाहती है जिसमें किसी की भी इंटरफेरेंस ना हो, कोई उसे किसी भी तरीके की इंस्ट्रक्शंस ना दे। लेकिन मदर की इंस्ट्रक्शंस तो ख़त्म ही नहीं हो रही हैं। मदर फिर से इंस्ट्रक्ट कर रही है। क्या कह रही हैं? Stop that sulking at once Amanda. You are always so moody Amanda. Anybody would think that I nagged at you Amanda. Mother कह रही हैं सल्किंग बंद कर दो। Sulking means being silent out of annoyance और डिसअपॉइंटमेंट, गुस्से में या उदासी में चुप हो जाना। अब बच्चों, आपको कुछ याद आ रहा है? जब आपकी मदर आपको कुछ समझाती हैं या डांट लगा देती हैं तो आप भी कई बार ऐसा ही करते होगे, चुप हो जाते होगे कि मदर को ही बोल लेने दो। आप तो नाराज़ हो गए और चुपचाप बैठ गए। और अगर आम भाषा में कहें तो क्या कि आप मुंह सुजा कर बैठ जाते हो।
और ऐसा ही हमारी AMANDA कर रही है, चुपचाप बैठी है और मदर कह रही है कि छोड़ो ये बिहेवियर, सल्किंग को बंद करो अब। You are always so moody Amanda. Amanda तुम हमेशा इतनी मूडी रहती हो। मूडी मीन्स मूड स्विंग होना, कि एक बार खुश हो गए, कुछ थोड़ी देर बाद में फिर से नाराज़ हो गए। तो मदर को लगता है AMANDA तो एक मूडी लड़की है। Anybody would think that I nagged at you Amanda. Nag means scolded. अब यहाँ पर मदर क्या कह रही है, तुम ऐसे बिहेवियर कर रही हो AMANDA, तो कोई भी देखेगा तो ऐसे सोचेगा कि मैंने तुम्हें डांट लगाई है, मैंने तुम्हें रिब्यूक किया है। तो इस तरीके से मदर की इंस्ट्रक्शंस चलती ही रहती हैं। And here this beautiful poem ends. तो बच्चों, अगर इस नोट पर पोएम एंड हो रही है तो इसका क्या मतलब है कि मदर की इंस्ट्रक्शंस तो चलती ही रहेंगी और हमारी AMANDA का नाराज़गी, उसका चुप बैठना, इमेजिनेशन में खो जाना, ये भी चलता ही रहेगा। Okay, now let's discuss poetic devices used in the poem.
सबसे पहले है बच्चों पोएम की राइम स्कीम। राइम स्कीम का मतलब होता है सेम साउंड पैटर्न होना। इसमें हम सबसे पहले फर्स्ट लाइन का लास्ट वर्ड लेते हैं। देखिए इसमें है लास्ट वर्ड AMANDA, तो इसका नाम हमने रखा ए। सेकेंड लाइन का लास्ट वर्ड देखिए AMANDA, सेम है, सेम साउंड है, तो इसको भी हम नाम देंगे ए। थर्ड लाइन का लास्ट वर्ड देखो स्ट्रेट, ये डिफरेंट साउंड है तो हम नेक्स्ट लेटर इसका नाम रख देंगे। It means हमने इसको नाम दे दिया बी। फोर्थ लाइन में एक ही वर्ड है AMANDA, और ये साउंड किससे मिल रही है, फर्स्ट टू लाइन से ही, तो इसलिए इसका नाम वही रहेगा ए। नेक्स्ट देखिए सी, ये एक डिफरेंट साउंड हो गई है ए और बी से, तो हम इसको नाम देंगे सी। नेक्स्ट लाइन में है मी, ये मैच कर रहा है सी से ही, सी मी, तो इसका नाम भी रहेगा सी। अगला देखिए ब्लिसफुली, ई साउंड ही है, ये भी मैच कर रहा है सी मी से, तो इसका भी नाम रहेगा सी। ओके, तो राइम स्कीम हो गई है A A B A C C C. In this way, in this poem, each of the stanzas spoken by mother follow the rhyme scheme A A B A. On the other hand, the stanzas spoken by Amanda consist of three rhyming lines each.
Then we find use of metaphor in the poem. Metaphor is used to show a comparison between two different things or ideas. बच्चों, मेटाफर के थ्रू दो डिफरेंट चीज़ों में या आइडियाज़ में कंपैरिजन दिखाया जाता है। फॉर एग्जांपल,
In her imagination, Amanda compares herself with a mermaid, an orphan and Rapunzel. हमने पोएम में पढ़ा था कि AMANDA खुद को इमेजिन करती है कि वो एक जलपरी है, एक अनाथ लड़की है और एक प्रिंसेस है जिसका नाम है रपंजल। और वो कौन-कौन सी लाइंस थी बच्चों? Here I have given the examples. Where the sole inhabitant is me, a mermaid drifting blissfully. Next imagination थी I am an orphan roaming the street. और नेक्स्ट इमेजिनेशन थी I am Rapunzel, I have not a care. The next device used in the poem is repetition. जब एक ही वर्ड को बार-बार यूज़ किया जाता है तो हम उसे रेपिटेशन कहते हैं। और बच्चों, इस पोएम में कौन सा वर्ड बार-बार आया है आप इजीली बता सकते हैं। Yes, the answer is Amanda. The name Amanda has been repeated to lay emphasis on the fact that she is instructed many times. और ये वर्ड जब बार-बार आया है तो इसका मतलब यही है, पोएट यही दिखाना चाहती है कि उसको AMANDA को बार-बार इंस्ट्रक्शंस दी जाती हैं। पोएम की फर्स्ट लाइन में भी AMANDA वर्ड यूज हुआ है, don't bite your nails Amanda. और पोएम जब एंड होती है तो भी यही वर्ड है, anyone would think that I nagged at you Amanda. तो बच्चों, AMANDA वर्ड को बार-बार यूज किया गया है, इसीलिए यहाँ पर रेपिटेशन यूज किया गया है।
And now in the end, let's discuss theme of the poem. This poem shows the value of the upbringing of a child. इस पोएम से बच्चों के पालन पोषण के बारे में पता लगता है। ये पोएम हमें दिखाती है कि हर बच्चे का पालन पोषण बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। Every child is unique. हर बच्चा अपने आप में खास होता है। Parents should not impose their own wishes on children. Parents को अपनी खुद की इच्छाएँ बच्चों के ऊपर लादनी नहीं चाहिए, उन्हें बच्चों को कंपेल नहीं करना चाहिए, किसी भी तरीके का प्रेशर नहीं डालना चाहिए। They should give proper space to them. Parents को बच्चों को एक उचित स्पेस, आज़ादी भी देनी चाहिए। When Amanda is instructed for everything, she seeks an escape. क्योंकि हम देखते हैं जब AMANDA को हर बात के लिए बार-बार इंस्ट्रक्शंस दी जाती हैं तो वो उन इंस्ट्रक्शन से बचना चाहती है। She imagines herself enacting as a mermaid, an orphan and a princess. अब वो माँ की इंस्ट्रक्शन से बचने के लिए ही इमेजिनेशन में खोई रहती है। कभी वो अपने आप को जलपरी, कभी अनाथ लड़की और कभी राजकुमारी के रूप में सोचती है। She wishes to live alone and carefree. अब वो अकेली और विदाउट एनी टेंशन रहना चाहती है। Thus, the poet wants to say that the interference of parents should not curtail the freedom of children. Poet हमें यही बताना चाहती हैं कि पेरेंट्स के इंटरफेरेंस की वजह से बच्चों की आज़ादी बाधित हो जाती है, उसमें प्रॉब्लम आ जाती है,
तो ऐसा नहीं होना चाहिए, बच्चों को फ्रीडम मिलनी चाहिए। लेकिन साथ ही साथ एक और मैसेज कन्वे किया गया है, children should also follow the advice of their parents as it is for their betterment. बच्चों को भी अपने माता-पिता की एडवाइस को फॉलो करना चाहिए, क्योंकि आखिर पेरेंट्स की बातें उनके फ़ायदे के लिए ही होती हैं। पेरेंट्स की सलाह क्यों दी जाती है? ताकि बच्चों का फ़ायदा हो सके। तो बच्चों, इस तरीके से एक अच्छे रिश्ते के लिए ज़रूरी होता है कि दोनों तरफ से एक अंडरस्टैंडिंग हो। So here the poem ends. I hope you have enjoyed it, and for more videos please subscribe to my channel English Classes with Sheetal Sharma. Thank you very much for watching this video.